Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, macro economics में हमने लास्ट क्लासेस में जो सबसे पहले हमने स्टार्ट किया है national income, क्योंकि आप macro economics में कोई भी चैप्टर आप उठा लेंगे तो सबसे पहले आपको हर एक चैप्टर में आपको macro economics में आपको national income के टर्म्स आपको मिलेंगे। हेलो, आवाज आ रही है बच्चों? हेलो, ऑडियो वीडियो क्लियर है? चीजें ब्लर लग रही है मेरे को, चीजें ब्लर है, रुको, अब क्लियर है? वीडियो देखें जरा। आज सेकंड क्लास है बच्चे, प्रथम आज सेकंड क्लास है। अब देखिए पहले ऑडियो और वीडियो सब कुछ क्लियर है, रीडिंग कर पा रहे हैं आप, वो भी देख लो एक बार आप। क्लास स्टार्ट हो फिर उसके बाद बीच में आपको कुछ दिखे नहीं तो फिर प्रॉब्लम आ जाएगी। ठीक है, स्टार्ट करते हैं फिर जी। Hello, very very good morning to all of you. तो macro economics में सबसे पहले हमने स्टार्ट किया है आपका यूनिट वन national income, क्योंकि आप आप macro economics में कोई भी चैप्टर अगर आप लेते हैं तो उसमें आपको हर जगह G D P, national income ऐसे टर्म्स आपको वहां पर देखने को मिलेंगे। और अगर आपको ये टर्म्स ही क्लियर नहीं है और आप national income को अच्छे से समझते ही नहीं है तो वहां पे बाकी कॉन्सेप्ट आपको समझ में नहीं आएंगे। इसलिए सबसे पहले फर्स्ट हमने फर्स्ट यूनिट स्टार्ट किया है national income. अब national income के बारे में लास्ट क्लासेस में मैंने इसके डेफिनेशन को हम लोगों ने कवर किया है, वीडियो कंटेंट में आप उसको देख लीजिएगा। उसके बाद national income में हमने गुड्स को, final goods को दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया था, एक कंजम्पशन गुड्स, एक कैपिटल goods. कंजम्पशन गुड्स जो कंज्यूमर को डायरेक्टली सेटिस्फाइड कर रहा है, एंड कैपिटल गुड्स जो कि कंज्यूमर को इनडायरेक्टली सेटिस्फाइड करता है, या फिर कैपिटल गुड्स एक फॉर्म में मिलता है और कंजम्पशन गुड्स एक कंज्यूमर के घर में मिलता है, हाउस होल्ड के पास में मिलता है। और बहुत डिटेल में डिस्कशन था वो आप जो है लास्ट क्लासेस में था, हल्का हल्का रिकैप दे रहा हूं मैं। अब कंजम्पशन गुड्स के ऊपर डिस्कशन पे हमने कंजम्पशन गुड्स को भी अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था। ड्यूरेबल गुड्स जो लंबे समय तक यूज में आता रहता है, उसको बार बार आप यूज करते रहते हैं। एक सेमी ड्यूरेबल गुड्स कि इतना लंबे समय भी यूज में नहीं आता है, थोड़ा बहुत समय भी उसको लगातार आप यूज करते हैं, फॉर एग्जाम्पल क्लोथ। और एक आपका नॉन ड्यूरेबल गुड्स, एक बार यूज करा उसकी आइडेंटिटी खत्म हो गई है, फिनिश हो गया वो। फॉर एग्जाम्पल मिल्क है, दूध है, वेजिटेबल है, यूज करा खत्म, तो ये नॉन ड्यूरेबल गुड्स है। और एंड वो चीजें जिनको आप यूज तो कर रहे हो बट वो आप वो इंटेंजिबल है, जिसको आप देखो छू नहीं सकते हो, उसको हम बोलते हैं सर्विसेज। फॉर एग्जाम्पल इस समय जो आपके पास में लैपटॉप है या फिर मोबाइल पे जो आप क्लास देख रहे हो, वो लैपटॉप और मोबाइल आपके लिए गुड्स है।
जिसका आप यूज कर रहे हो, लेकिन उसमें इंटरनेट भी है, इंटरनेट के हेल्प से ही आप मेरी क्लासेस को देख पा रहे हैं, बट उस इंटरनेट को नहीं तो आप देख सकते हैं, नहीं आप छू सकते हैं, तो वो इंटरनेट आपका सर्विसेज है। तो इस समय आप गुड्स भी यूज कर रहे हो और एज वेल एज सर्विसेज भी आप यूज कर रहे हो। और कैपिटल गुड्स के बारे में लास्ट क्लास में बड़ी डिटेल डिस्कशन हुई थी और डिफरेंशिएट कर चुके थे हम। चलिए आज की क्लासेस के ऊपर हम बात करते हैं, क्लास नंबर टू। हाँ जी बच्चों, तो आज की क्लासेस में क्लास नंबर टू है। क्लास नंबर वन को आपके कंटेंट में वीडियो और पीडीएफ दोनों ही अवेलेबल है, आप जा करके आप क्लास नंबर वन को आप देख लेंगे और आपको फिर क्लास टू और बेटर तरीके से समझ में आएगी। लेकिन जो बच्चे आज सीधा क्लास टू में मेरे साथ जुड़े हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्लास टू भी प्रॉपर समझ में आपको आएगी। तो आइए सबसे क्वेश्चन नंबर थर्ड हम लेते हैं, explain the terms of final goods, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं अंतिम वस्तु। तो final goods किसे कहते हैं? देखिएगा, किसी भी गुड्स के बेसिकली गुड्स दो टाइप्स की होती हैं, एक final goods और एक intermediate goods. दो प्रकार की गुड्स होती हैं। अब किसी भी गुड्स के ऊपर टैग नहीं होता है कि ये final goods है या फिर ये intermediate goods है, ऐसा कोई टैग नहीं मिलेगा, क्योंकि दुनिया की हर गुड्स, सारे goods intermediate होती हैं और फिर एक समय पर वो final goods भी होती हैं। चाहे यही मैं इसकी बात कर रहा हूं तो एक समय पर ये इंटरमीडिएट था और एक अब क्या ये final है। मैं अपने स्वेटर की बात करता हूं तो एक समय पर ये इंटरमीडिएट था और अब ये final है। मैं इस स्मार्ट बोर्ड की बात कर रहा हूं, मैं आपके मोबाइल फोन की बात कर रहा हूं, मैं आपके लैपटॉप की बात कर रहा हूं। दुनिया के हर goods intermediate goods से होते हुए final goods तक पहुंचती है। तो ऐसा नहीं है कि ये गुड्स एक final goods की गुड्स ऐसे होते हैं और intermediate goods जो हैं ऐसे होते हैं। बेसिकली कौन से goods final है कौन से intermediate है ये डिपेंड करता है उसके यूज पे, कि आप उसको यूज कैसे कर रहे हैं। कैसे एग्जांपल लेते हैं, final goods के ऊपर मैं पहले बात कर देता हूं बच्चे। देखिए जो final goods होता है ना और एक intermediate goods होता है। intermediate goods क्या होता है कि एक माल, जैसे कि मान लीजिए फैक्ट्री में तैयार हुआ, एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान ले मान लीजिए टी पाउडर, क्लियर है। अब टी पाउडर को आपने क्या करा, ये टी पाउडर अभी इसको आपने क्या करा, मिल्क में डाला, तो अभी ये टी पाउडर आपके लिए intermediate goods है। मिल्क में डालने के बाद इसमें फिर आपने चीनी मिक्स करा, तो अब ये गुड्स में ये टी, मिल्क एंड शुगर, ये सारी चीजें मिलकर के कुछ और बन गई है, ये बन गई टी।
अब ये नहीं कि टी final goods है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं। अगर ये टी एक दुकान पर कोई बेच रहा है तो उस दुकानदार के लिए वो जो चाय है ना, वो चाय intermediate goods हो गया, क्योंकि वो इसकी वैल्यू एडिशन अभी करेगा। अगर इसको बनाने में उसको पांच रुपए खर्च लगे हैं तो उसको वो दस रुपए कप में बेचेगा। तो ऐसे गुड्स जो कि आउटपुट की बाउंड्री के अंदर है, ऐसे गुड्स जिसमें अभी वैल्यू एडिशन होना बाकी है और वैल्यू बढ़ेगी, उस गुड्स को, उस सिचुएशन को हम intermediate goods कहते हैं। और कोई गुड्स अगर इस सिचुएशन में पहुंच जाए कि अब उसके अंदर आउटपुट का आउटपुट की बाउंड्री क्रॉस कर चुका है, इसका मतलब ये हो गया कि अब उसके अंदर उसके उसमें कोई और काम नहीं करना रह गया है, वो फिनिश हो गया पूरी तरीके से, अच्छे तरीके से उसको बना लिया गया, पैकिंग वैकिंग सब कुछ प्रिपेयर हो गया जिस चीज के लिए बनना था। तो प्रोडक्शन की बाउंड्री वो क्रॉस कर चुका है। अब आपको मन में एक क्वेश्चन होगा कि सर प्रोडक्शन की बाउंड्री किसे कहते हैं? तो बच्चे एक एग्जांपल लेता हूं मैं। जैसे मान लीजिएगा कि दिवाली में आप देखते हैं कि बहुत सारे रिटेलर गिफ्ट्स बना के बेचते हैं। तो एक फैक्ट्री में जूस बना, उसको पैकेट में डाला, तो अभी इसने सारी की सारी बाउंड्री को क्रॉस नहीं करा, प्रोडक्शन की बाउंड्री क्रॉस नहीं करा। आगे होलसेलर के पास में गया, होलसेलर ने अपने हिसाब से इस चीज को एक अलग डिफरेंट पैकेट में पैक करा और होलसेलर ने फिर अपने इस पे और अपना प्रॉफिट रख करके इसको थोड़ा सा महंगा करके ऊपर बेचा। जिस रेट पर ये मैन्युफैक्चरर से लेकर के आया था उसी रेट पर इसने आगे पास नहीं करा, उसमें अपने प्रॉफिट ऐड करके आगे फिर पास करा। तो वैल्यू एडिशन भी हुआ और अभी आउटपुट की बाउंड्री के अंदर है, क्योंकि अभी इसके अंदर उसने कुछ पैकिंग वैकिंग में कुछ वो चेंज कर रहा है। रिटेलर पे पहुंचा तो रिटेलर जिस रेट पे खरीदता है वो उस रेट पे आगे नहीं पास करेगा, वो उसमें वैल्यू एडिशन करेगा। हो सकता है उसकी पैकिंग वगैरह में चेंज कर सकता है। फॉर एग्जांपल दिवाली टाइप के गिफ्ट्स वगैरह बना के टोकरी वगैरह रख करके दो चार आइटम डाल कर करके और उसको उसमें वैल्यू एडिशन करके उसको बेचेगा। तो यहां तक आप देख रहे हैं जहां रिटेलर तक पहुंचा तो एक तो वैल्यू एडिशन भी हो रहा था और इसमें कुछ ना कुछ चेंजेस भी वो कर रहे थे। तो यहाँ पर ये अभी आउटपुट की बाउंड्री के अंदर थे और अभी वैल्यू एडिशन इसमें होना बाकी था। कोई गुड्स अगर इस सिचुएशन को फेस कर रहा है कि उसके अंदर प्रोडक्शन का कोई ना कोई चीजें ऐड होंगी या फिर उसकी वैल्यू एडिशन होगी, तो कोई गुड्स इस सिचुएशन में पड़ा हुआ है तो इस सिचुएशन में वो intermediate goods कहलाएगा। और अगर कोई गुड्स आउटपुट की बाउंड्री को क्रॉस करके बाहर आ जाता है, अब उसमें कुछ भी चेंज नहीं होगा और ना ही उसमें वैल्यू एडिशन होगा, तो उस सिचुएशन में उस गुड्स को ही फिर हम क्या बोलेंगे, final goods बोलेंगे। एग्जाम्पल के लिए देखिएगा जरा, समझिए। जैसे कि टी जो है, चाय बनाया आपने, ये चाय अगर एक चाय की दुकान पर है तो जाहिर सी बात है वो उस, उस दुकान पर जो उसकी केतली में चाय रखा हुआ है ये उसके लिए final goods नहीं है, क्योंकि अभी उसकी वैल्यू एडिशन करेगा, तो उसके लिए intermediate goods है। अब जो कंज्यूमर ने वहां पे कप चाय लिया, अब वो यही सेम चाय अब final goods की सिचुएशन में आ गया है, क्योंकि अब इसके अंदर वैल्यू एडिशन नहीं होगा।
वो वो लेकर के उसको पी लेगा, अब वो आगे बेचेगा नहीं। तो मोटा मोटा समझना है ना, जिस गुड्स को आगे पास कर दिया जाए कुछ कमाने के पर्पज से, उस सिचुएशन में वो goods intermediate होता है, और जिस गुड्स को इस्तेमाल करके अपने पास खत्म कर लिया जाए तो उस सिचुएशन में वो goods final होता है। अब सवाल है कि मैं बताऊंगा, हम इंटरमीडिएट और final goods में क्लासिफाइड कर रहे हैं अभी कि इंटरमीडिएट क्या होता है और final क्या होता है। हम ये भी समझेंगे कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन पहले हमारा टॉपिक चल रहा है कि intermediate goods क्या होता है, final goods क्या होता है, फिर दोनों को एक साथ पढ़ेंगे, दोनों में डिफरेंशिएट करेंगे हम। ये बात समझ में आपको आई? कोई डाउट किसी बच्चे को? तो बच्चे final goods के ऊपर मैं फिर से और बात करता हूं, जो अपने प्रोडक्शन की बाउंड्री को क्रॉस कर चुका है, जिसमें और वैल्यू एडिशन नहीं होना है, उस सिचुएशन में गुड्स को हम final goods कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए जो आपके पास में लैपटॉप पड़ा हुआ है वो final goods है। क्यों? क्योंकि आप इसमें कोई भी आप एक्टिविटी इसमें नहीं करेंगे। दूसरी बात, आप इसकी कोई वैल्यू एडिशन नहीं होने वाला, आप इसको कोई कीमत लगा के कहीं बेचने वाले भी नहीं हो, तो ये आपके लिए final goods. आपके पास जो मोबाइल फोन है, लेकिन यही लैपटॉप जिस शोरूम से आप लाए थे ना, वो शोरूम में वो intermediate goods था उनके लिए। क्यों? क्योंकि वो इस चीज को आगे वैल्यू एडिशन करेंगे। आपका मोबाइल फोन इस समय जो आपके पास में है ये final goods है, क्योंकि आप इसमें कोई वैल्यू एडिशन नहीं करेंगे। लेकिन यही मोबाइल फोन एक जो दुकान से लाए थे, दुकान पे आपके लिए एक intermediate goods था। तो ये final होता है कि final goods क्या होता है और intermediate goods किसे कहते हैं। ये बात समझ में बच्चे आ गई आपको, क्लियर है? और अब जैसे कि रेफ्रिजरेटर, बताइए final goods है या intermediate goods है, बताएं जरा, कमेंट करें। रेफ्रिजरेटर final goods होता है या intermediate goods होगा? जल्दी कमेंट करें फास्ट। ब्रेड, ब्रेड बताएंगे जरा मुझे, final goods है मतलब चपाती रोटी final goods है या intermediate goods है? हसन आंसर कर रहे हैं जी final goods है रेफ्रिजरेटर। और चपाती, चपाती final goods है intermediate goods है? तो आप इस पे भी अपना जो है कहीं ना कहीं आप final goods का ओपिनियन दे रहे हो। दोनों ही आप सभी बच्चों का आंसर गलत है, क्योंकि किसी गुड्स से पता नहीं लगता कि वो final है या intermediate है, वो उसके यूज से पता लगता है कि वो कहां पर इस्तेमाल हो रहा है। तो यहां तो मैंने कोई यूज ही नहीं बताया आपको, तो आप कैसे कह सकते हो कि final goods? आपने बोला चपाती final goods है, मैं कह रहा हूं एक होटल पे चपाती है, तो वो क्या करेंगे, वैल्यू एडिशन करेंगे, तो उनके लिए तो ये intermediate goods हो गया। हाँ, अगर मैं बोलता हाउस होल्ड पे के पास में है चपाती, वो कंज्यूम करेंगे अब, तो ये final goods होता। तो सेम चीज final भी हो सकती है, intermediate भी हो सकती है, क्योंकि कौन सी goods final है या intermediate है ये उस गुड्स पे डिपेंड नहीं करता है, ये उसके यूज पे डिपेंड करता है। तो इसलिए आप ये डिसीजन लें कि final goods है या intermediate goods है, तो आप उस गुड्स पे मत जाइए, आप उसके यूज पे जाइए। बात समझ में आई आपको? क्लियर है? कोई डाउट बच्चे?
कोई डाउट? तो अब आपको गुड्स को उसके यूजेस पे जाना, क्लियर है ना। अब जैसे कि मान लीजिए धागा है, final goods से धागा जो कि सुई धागा होता है, तो आप बताएं जरा मुझे आ, वो final goods है या intermediate goods है? धागा, धागा बच्चे आपके पास में ध्यान रखना, ये डिपेंड इसके यूजेस पे चीजें डिपेंड करती हैं। अगर एक घर में आपके आ गया है तो final goods है, और अगर दर्जी के पास में है तो कहीं ना कहीं उसको लगा लो कपड़े में, वो ज्यादा कीमत आपसे लेगा सिलाई की बढ़ा करके। तीन रुपए का अगर उसका, दस रुपए का अगर उसका धागा लगा तो वो आपसे दस रुपए थोड़ी लेगा सिलाई की, ज्यादा पैसे लेगा। तो इसलिए वो उस सिचुएशन में वो आपका intermediate goods कहलाएगा। क्लियर है बच्चे? आइए पढ़ते हैं, और पढ़ते पढ़ते जो जो चीजें और आएंगी उसको भी क्लियर करूंगा। तो फिलहाल समझ में आ गया आपको। तो प्रोडक्शन की बाउंड्री को जो क्रॉस कर दे, जिसमें वैल्यू एडिशन अब नहीं होगा, उस सिचुएशन में उस सिचुएशन में हम गुड्स को क्या बोलेंगे? उस सिचुएशन में हम गुड्स को बोलेंगे बच्चे final goods. और जो भी प्रोडक्शन की बाउंड्री में है और जिसमें वैल्यू एडिशन होना बाकी है उसको हम बोलेंगे intermediate goods. Medicine final goods है, intermediate goods है। फिर से वही बात आ जाएगी सर इसका यूज कहाँ हो रहा है? एक मेडिकल की शॉप पे है तो इंटरमीडिएट है, एक हाउस होल्ड के पास में है तो final goods है, क्योंकि मेडिकल की शॉप पर वैल्यू एडिशन हो जाएगा बट हाउस होल्ड में इसका वैल्यू एडिशन नहीं होगा। क्लियर है? और दूसरी बात आप ये ध्यान रखना, जितनी भी कैपिटल गुड्स होती हैं, ऑलरेडी बता चुका हूं कैपिटल गुड्स किसे कहते हैं, लास्ट क्लास को देखिएगा। कैपिटल गुड्स किसी भी हाउस होल्ड के पास में नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। कैपिटल गुड्स एक फर्म के पास में होता है जो कि गुड्स या सर्विसेज को प्रोड्यूस करने में लॉन्ग रन तक उसको यूज करता है। रेफ्रिजरेटर आपके घर में पड़ा हुआ है, वो एक कैपिटल गुड्स नहीं है, वो कंज, वो कंज्यूमर गुड्स है, क्योंकि आप उस रेफ्रिजरेटर उस फ्रिज से कोई भी प्रोडक्शन नहीं कर रहे हो। लेकिन वही रेफ्रिजरेटर एक मेडिकल शॉप पर है जो इंजेक्शन वगैरह रखता है उसके अंदर, वो उस सिचुएशन में ये कैपिटल गुड्स है, क्योंकि वो अपने गुड्स को या सर्विसेज को प्रोड्यूस करने में वो उसको हेल्प कर रहा है। तो वो गुड्स जो कि वो कमोडिटीज जो कि गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करने में लॉन्ग रन तक बार बार यूज में आता है, उस कमोडिटी को हम कैपिटल गुड्स कहते हैं। और कैपिटल गुड्स जाहिर सी बात है एक फर्म के पास में होती है, क्योंकि फर्म चीजों को गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करती है। मिक्सी जो उससे मसाला बनाते हैं, पीसते हैं, वो आपके घर में है तो वो कैपिटल गुड्स नहीं है, लेकिन एक मसाले की दुकान पर रखा है तो कैपिटल गुड्स है, क्योंकि वो जो आपको प्रोड्यूस कर रहा है वो उसके प्रोडक्शन में लॉन्ग रन तक उसको यूज कर रहा है। घर पे आप किसी चीज का प्रोडक्शन नहीं कर रहे हो, तो उसे कैपिटल गुड्स कहते हैं। और कैपिटल गुड्स कहां मिलेगा? फर्म पे मिलेगा। और फर्म पे जो कैपिटल गुड्स होंगे, क्या फर्म अपने कमोडिटीज को बेचेगा, अपने कैपिटल गुड्स को बेचता है? वो अपने कैपिटल गुड्स को थोड़ी बेचता है।
क्लियर है? अब जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, ये है कैपिटल गुड्स, ये उसके प्रोडक्शन में लॉन्ग रन तक बार बार में यूज आएगा एक फर्म को, तो कैपिटल गुड्स है। अब इससे जो सामान बन रहा है ये उस सामान को बेचेगी, इस मशीन को उठा के थोड़ी बेच देगी फर्म। हाँ, जिस कंपनी में ये मशीन बन रही होगी वहां पर उसके लिए वो intermediate होगा, लेकिन जब फर्म ने स्टैब्लिश कर लिया उसके लिए कैपिटल गुड्स है, तो capital goods always final goods होता है। ध्यान रखिए, capital goods always final goods होता है। अगर एक फर्म की मैं बात करूं तो फर्म में दो टाइप से गुड्स पाई जाएंगी, एक कैपिटल गुड्स और एक बाकी रेस्ट ऑफ सबका सब। कैपिटल गुड्स को छोड़ दो, बाकी सब कुछ आपका intermediate होता है। तो एक फर्म में आप जाकर देखेंगे उनका कैपिटल गुड्स को छोड़ दो, वो final गुड्स होता है, बाकी सब कुछ जो भी रॉ मटेरियल हो, स्टॉक हो, ये सब कुछ उसके लिए क्या intermediate goods है, सबको उठा करके वो बेचेगा। बीस रुपए का गन्ना लाया, पचास रुपए का चीनी बना के बेच देगा। क्लियर है ना? तो एक फर्म के अंदर अगर आप जा रहे हैं तो कैपिटल goods final goods है, rest of goods intermediate goods है। नहीं समझे आप मेरी बात? क्लियर है? हाँ जी, final goods refer to those goods which are used either for consumption or for investment. देखिएगा, final goods refer to those goods which are used either for consumption or for investment. Investment का मतलब किससे है? इन्वेस्टमेंट का मतलब कैपिटल गुड्स से है। मैंने सोचा कि मैंने स्मार्ट बोर्ड ले आता हूं आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेस देने के लिए, मैंने अपना एक इन्वेस्टमेंट कर दिया, एक मेरे लिए कैपिटल गुड्स है, क्योंकि मेरे को सर्विसेज को प्रोड्यूस करने में लॉन्ग रन तक मेरे ये यूज में आने वाला है, तो ये मेरे लिए final गुड्स है। क्लियर है बच्चे? मैं आ, जो है इसको इसके बोर्ड में कोई वैल्यू एडिशन नहीं होने वाली है, इसलिए मेरे लिए क्या final गुड्स है। और कंजम्पशन, जो सुबह सुबह आप लोग जो अभी उठे हैं और दूध वगैरह बाजार से लेकर के आए हैं, तो आपने कंजम्पशन कर लिया ना, उसमें कोई आप उसको बेचेंगे थोड़ी, तो वो भी आपके लिए क्या हो गया, final गुड्स हो गया। Final goods include goods purchased by consumer consumer household as they are meant for the final consumption, जिसका पर्पस क्या है, फाइनली कंज्यूम कर लेंगे। Like milk purchased by household, अगर यही मिल्क को अगर किसने, जो चाय बेचने वाला कोई व्यक्ति अगर खरीदता है इस दूध को, तो फिर ये दूध उसके लिए final गुड्स नहीं होगा, उसके लिए intermediate है, क्योंकि वो उसका final कंजम्पशन नहीं कर रहा है, वो आगे उसको रीसेल कर रहा है। Goods purchased by a firm for a capital formation, वो कैपिटल गुड्स अगर फर्म खरीद रही है और investment like machinery purchased by a firm, it must be noted that the final goods are neither resold or nor used for the any further transformation in the process of the production. Clear है बच्चे? तो final गुड्स जो होता है वो उसको दोबारा नहीं बेचा जाता है। अब बात करते हैं intermediate goods की। तो intermediate goods के अंदर अगर आप देखते हैं, आ, Intermediate goods refer to those goods which are used either for resale or further the production in the same year, कि उसका जो है दूसरा कुछ चीज कन्वर्ट करके उसका प्रोडक्शन कर देंगे। अब जैसे कि एक गन्ना आप खरीद के लाते हैं, एक गन्ना आपके आपने खरीदा और उसको तोड़ा, चबा चबा के आप गन्ने का जो है आप आनंद ले रहे हैं, गन्ना final goods हो गया, फाइनली वो यूज हो रहा है, उसके अंदर कोई वैल्यू एडिशन नहीं होगा। वही गन्ना एक जो है चीनी मिल ने ले लिया, शुगर मिल ने ले लिया चीनी बनाने के लिए, वो गन्ना वहां पर intermediate goods हो जाएगा क्योंकि उसमें वैल्यू एडिशन वहां पर होगा। तो यहाँ पर वही कह रहा है कि intermediate goods refer to those goods which are used either for resale or for the further production in the same year. Intermediate goods include goods purchased for the resale like milk purchased by the dairy shop. तो उनके लिए तो भैया ये क्या हो गया, intermediate goods हो गया। Goods used for the further production like milk used for the making sweets. एक एक मिठाई के दुकान वाले ने दूध खरीदा है, उसको मिठाई बना करके उसको आगे फिर बेच देगा, तो ये भी क्या है, intermediate goods है। अब प्रोडक्शन की बाउंड्री क्या होती है, आपको ये चीज आपको समझनी होगी। क्लियर है बच्चे? तो यहां पर आप देखेंगे, देखिए farmer A produce cotton worth two thousand rupees and sell it to B. जो है एक कॉटन को प्रोड्यूस करा है किसान ने और बी को बेचा। अब देखते हैं होता क्या है आगे। B purchase thread, B produce thread worth rate three thousand. उस कॉटन से क्या धागा बनाया, तो इसने प्रोडक्शन की बाउंड्री क्रॉस नहीं करा, अब इसके अंदर प्रोडक्शन का प्रोसेस चल रहा है। और सी ने क्या करा, प्रोड्यूस क्लोथ। अब सी ने जो है इसको कपड़ा बनाया और पैंतालीस सौ रुपए में इसको बेच दिया, तो प्रोडक्शन की बाउंड्री को अभी भी नहीं करा। अब क्या हुआ, final goods कंज्यूमर तक पहुंचा, तो अब ये final goods बन गया। तो कंज्यूमर से पहुंचने से पहले जो भी प्रोसेस यहां देख रहे हैं आप, ये जो भी प्रोसेस आपका हो रहा था, ये सारा का सारा प्रोडक्शन बाउंड्री के अंदर अंडर कंसीडर होगा। तो ये वही कहता है the concept of the production boundary is the very significant to the understand the difference between the intermediate and the final goods. और ऑब्वियसली कि अगर प्रोडक्शन बाउंड्री को अगर आप समझ गए तो आप इजीली क्लियर कर पाएंगे कि ये final goods है या intermediate goods है। The production boundary is the line around the production sector. As long as the goods remain the within the production boundary, they are the intermediate. जब तक प्रोडक्शन बाउंड्री के अंदर में होगा, जब तक उसमें और काम होना बाकी है, तब तो intermediate होगा कि वैल्यू एडिशन होकर आगे बिकेगा goods. And when a goods comes out this boundary, it becomes a final goods. In the given diagram there are the three production units A, B and C. Clear है बच्चे? तो यहां पर अब जैसे कि आपके पास में A B C कर दिया and thick border down the ground on the these the three units. Clear है बच्चे?
हाँ जी, अब डिफरेंशिएट करते हैं final goods क्या होता है, intermediate goods किसे कहते हैं। Meaning, final goods refer to those goods which are the uh, used either for consumption or for investment, and intermediate goods refer to those goods which are used either for resale or further the production. Nature, they are the included in the both national and domestic income. अब देखिएगा यहां पे समझने की जरूरत है ये क्या है, इसको समझिए बच्चे। अब आप national income की डेफिनेशन में लास्ट क्लास आपको बताया था मैंने, मैं फिर से उस बात पर चर्चा कर लेता हूं, ध्यान से सुनिएगा। देखिए हर चीज को सुनेंगे समझेंगे, हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा मैं आपको, याद करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। और मैं आपको बताऊंगा कि आंसर आपको कैसे लिखना है, अपना आंसर कैसे प्रिपेयर करना है, चीजें मैं साथ साथ लेके चलूंगा, आपको गाइड करता रहूंगा, याद नहीं करना आपको। हाँ जी, एक बात बताओ मुझे, जनरली क्या होता है जब भी हम national income काउंट करते हैं, national income जैसे कि अगर आप बोलोगे आनंद सर की इनकम तो मैं अपनी बता देता हूँ, आप मिस्टर ए हैं तो मैं बोलता हूँ आपकी इनकम मिस्टर ए अपनी इनकम बताओ, आप बता दोगे। यहाँ पे मैं पूछ रहा हूँ national income, अब नेशनल के अंदर तो मैं भी आता हूँ और आप भी आते हो, हम सब आते हैं, तो मतलब हम सबकी इनकम के बारे में बात कर रहे हैं। तो national income कितनी है, मतलब हम सब की जो हमारे नेशन में आते हैं उन सबकी इनकम कितनी है, बात यह है। अब एक तरीका यह है कि सबकी इनकम का सम किया जाए, तो ये तरीका इसको ये तरीका होता है, इसको हम इनकम मेथड भी कहते हैं, जो आगे आपको पता लगेगा कि हम सबकी इनकम का सम करेंगे कैसे। अब मन में सवाल होगा सर कैसे सबकी इनकम का सम हो सकता है, वो मैं करके दिखाऊंगा, बताऊंगा कैसे होता है सब। दूसरा तरीका यह है कि हम सबकी इनकम का सम ना करते हुए जो गुड्स है उसके प्राइस, उसके final goods जो है उसके अगर हम प्राइस को ले लें तब भी लोगों की इनकम कंसीडर हो जाएगी। कैसे, एग्जांपल लेता हूं। मान लीजिए मैंने पच्चीस रुपए का एक मार्कर बाय करा एज अ टीचर, और ये मैं इसको यहीं पर यूज करके खत्म कर दूंगा, तो मेरे लिए final goods है, मैं कोई मार्कर बेचने वाला नहीं हूं, इसमें कोई वैल्यू एडिशन नहीं करूंगा, मेरे लिए final goods है पच्चीस रुपए का। अब मैं इस पच्चीस रुपए के मेरी इनकम क्या काम करती है वो देखो। पच्चीस रुपए जो मैंने इस की कीमत चुकाई है, इसकी कीमत पच्चीस रुपए क्या काम करेगी। मैं रिटेलर को पच्चीस रुपए दिए थे, तो रिटेलर ने क्या करा होगा, पांच रुपए अपने पॉकेट में डाले होंगे और बीस रुपए जहां से लाया था उसने पीछे पास कर दिए, पीछे पीछे जो है होलसेलर को दे दिए। होलसेलर ने क्या करा होगा, उसने पांच रुपए अपने पॉकेट में डाले और बचे कितने, पंद्रह रुपए, पंद्रह रुपए उसने मैन्युफैक्चरर को दे दिए। मैन्युफैक्चरर ने क्या करा होगा, दो रुपए अपनी जेब में डाले, बचे तेरह रुपए। तो तेरह रुपए में उसने जो उसके पास में लेबर थे, जो उसके पास में रेंट था, जो उसके पास में इंटरेस्ट था, जो इलेक्ट्रिसिटी बिल था, जो मैनेजमेंट में टीम है, उस सबको मार दिए। तो मेरे पच्चीस रुपए एक रिटेलर की इनकम बनी, एक होलसेलर की इनकम बनी, एक एक एंटरप्रेन्योर की इनकम बनी, और उस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में जितने भी एम्प्लॉय काम कर रहे हैं उन सबकी इनकम बनी। तो अगर मैं गुड्स का प्राइस पच्चीस final पच्चीस रुपए ले लेता हूं तो मुझे सबके पास जा जाके इनकम पूछने की जरूरत नहीं है, सबकी इनकम ऑलरेडी मेरे पास में कैलकुलेट हो गई है। दूसरा तरीका क्या है कि आप जो है गुड्स के ऊपर क्या खर्च कर रहे हैं उसकी कीमत ले लो, वही लोगों की इनकम बनेगी।
जिसको हम एक्सपेंडिचर मेथड कहते हैं, जिसके बारे में मैं आगे बात करूंगा। तो जो इनकम सबकी पूछ के आ जाओ या फिर सबको सबका एक्सपेंस आप पूछ लो, आंसर तो वही आना है आपका। तो national income का एक वे ये भी हो गया आपका एक्सपेंडिचर मेथड। अब सवाल ये है कि अगर ये मार्कर की कीमत मैं होलसेलर के पास में, ये मार्कर होलसेलर जो है आप बीस रुपए में ऑफर कर रहा था रिटेलर को, पंद्रह रुपए में उसको पड़ा। अगर मैं इस कीमत को अगर मैं होलसेलर के पास में जाके पकड़ लेता जो उसको पंद्रह रुपए में पड़ा, और मैं पंद्रह और मैं जो है या फिर बीस रुपए में वो बेचने के लिए तैयार है, मैं उस बीस रुपए वाली कीमत को पकड़ लेता, वो बीस रुपए मुझे कीमत बता रहे हैं बीस रुपए में ले लो। अगर मैं उस बीस रुपए वाली कीमत को पकड़ लेता तो मैं बीस रुपए इनकम लेके चलता, लेकिन इसमें जो रिटेलर ने पांच रुपए कमाया है उसकी इनकम छूट जाती। तो इसलिए final goods का मतलब ये होता है कि अब ये सबके हाथ से निकल चुका है, अब जो इसकी कीमत है वो सबकी इनकम को जोड़ देगा। इसलिए national income के अंदर ऑलवेज final goods के प्राइस को लिया जाता है। हालांकि ये गुड्स जैसे कि सास भी कभी बहू हुआ करती थी, उसी प्रकार से हर final goods भी कभी intermediate goods हुआ करती हैं। लेकिन जब intermediate goods का प्राइस ले लूंगा ना, तो जो आगे जिन्होंने कमाया है उसकी आमदनी छूट जाएगी। इसलिए final goods का प्राइस लेते हैं क्योंकि सबकी आमदनी उसके अंदर कवर हो जाती है, क्योंकि उसको दोबारा कोई और बेचने वाला नहीं है। तो national income के अंदर final goods को ही कंसीडर किया जाता है, intermediate goods को कंसीडर नहीं किया जाता है। क्लियर है बच्चे, समझ में आया? तो they are included in both the national income and domestic income. भाई final goods को इंक्लूड करते हैं। They are neither included in national income और the domestic income. National income की काउंटिंग में हम intermediate goods को नहीं लेते हैं। Demand, they have the direct demand as they the satisfied the wants directly. Clear है भाई, ये डायरेक्ट डिमांड है इसका, तो कंज्यूमर सीधे उसको यूज करके सेटिस्फाइड कर लेता है। एंड वैल्यू एडिशन, इसमें कोई इस final goods है ना, they are ready for use by their final uses, no value has to be added. इसमें वैल्यू एडिशन नहीं होता, इसमें value added, they are not ready for the use. अभी इसको आगे प्रोडक्शन बाउंड्री में क्रॉस नहीं करा इसने, अभी इसमें और काम होना बाकी है, इसमें वैल्यू एडिशन होता है। प्रोडक्शन बाउंड्री ये क्रॉस कर चुकी होती है, ये प्रोडक्शन बाउंड्री के अंदर में होती है। Example, milk purchase by a household, क्या ये मेरा ये मेरा जो है final goods है। And milk use in a dairy shop for resale, ठीक है ना, coal use in a factory for further production. मैंने क्या बताया, एक फैक्ट्री के अंदर कैपिटल गुड्स को छोड़ के बाकी सब कुछ जो भी पड़ा हुआ है सबका सब intermediate goods होता है। कोल उसका जो है कोई कैपिटल गुड्स है क्या, बार बार जला जला के उससे काम करता रहेगा, वो एक बार में खत्म हो जाना है। क्लियर है बच्चे? तो आज की क्लास में उम्मीद करता हूं कि आप डिफरेंशिएट अच्छे समझ पाए होंगे कि final goods और intermediate goods के बीच में क्या अंतर है। क्लियर है बच्चे? एक बात मुझे और आप लोग यहाँ पर बताएंगे, देखिए जो आपको अपना आंसर लिखना, रट्टा नहीं मारना। आप, और आप लोग अब कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, तो अब तो वो तो पांचवी छठी सातवीं तक तो ठीक है, मेमोरी पावर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको मेमोराइज करवाया जाता है, पर इस लेवल पे तो आप इसको अगर याद करोगे तो भैया फिर ये तो मूर्खता ही होगी। आपने चीजें समझ ली है, आप मोटे मोटे इस पॉइंट को याद करो अगर आपको डिफरेंशिएट याद करना है तो। अगर आप पूरा याद नहीं करना आपको, आप याद करो मीनिंग, नेचर, मीनिंग बताना है दोनों का कि मीनिंग क्या, मीनिंग में एक बार रीडिंग मार लो क्या है कि जो फाइनली यूज में आती हैं, जो इन्वेस्टमेंट के लिए आती हैं, और दो रीसेल हो जाती हैं, बस इतनी सी बातें दिमाग में रख लिया। नेचर, national income के अंदर कौन सा इंक्लूड होता है, नहीं होता, तो भैया ये होता है ये नहीं होता, ये आपको पता है तो आप खुद लिख दोगे। Value addition, production boundary and example, ये चीज अपने दिमाग में मेमोराइज करो और फिर अपने आप सेल्फ इसका इन कॉलम को बनाओ और इन जो है इन पॉइंट्स को लिखो, बेसिस को लिखो, और उसके बाद फिर आप खुद ही आंसर लिखना चालू कर दो इसके ऊपर। तो खुद आप पहले इसकी रीडिंग कर लेना क्या इसके अंदर है, फिर खुद आंसर लिखो, आपका आंसर प्रिपेयर हो गया। फिर आप आगे भी कभी भी रिवाइज करना हो तो बेसिस को रिवाइज करना है, अपने आपको अंदर नहीं घुसना। क्लियर है बच्चे? तो हर क्वेश्चन आप इसी तरीके से प्रिपेयर करते हुए आगे बढ़िए। एग्जाम टाइम में वो प्रेशर मत लीजिए कि मुझे याद करना है, तो अभी से आंसर बना बना के आप सीखिए। ठीक है बच्चे, मिलते हैं बच्चे फिर नेक्स्ट। और एक बात ध्यान रखिएगा, लाइव क्लासेस में जुड़िए, लाइव क्लासेस का फायदा लीजिए। हालांकि क्लासेस तो रिकॉर्डेड भी पड़ी हुई हैं, लेकिन कोई रिकॉर्डेड क्लासेस हैं तो, लेकिन लाइव का जो मजा आता है वो रिकॉर्डेड में आ, वो नहीं रहता है। लाइव में आप जुड़, क्योंकि रिकॉर्डेड में मैं आपको बताता हूँ रिकॉर्डेड एंड लाइव में क्या फर्क है। ऑफलाइन वर्सेस ऑनलाइन क्लासेस अगर मैं कंपेयर करूं तो ऑनलाइन क्लासेस ऑफलाइन से बेस्ट होती है। कारण क्या है, ऑफलाइन क्लास में आप गए तो एक आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आया, उसके बाद आप एक आपको, आपको उसमें कॉस्ट आता है। दूसरी बात, आप पढ़कर अपने घर पे गए, कल के दिन कुछ रिवाइज करना तो रिवाइज करेंगे, आपके पास से कुछ भी नहीं है, सिर्फ नोट्स है। बट ऑनलाइन क्लासेस में क्या होता है कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आपका जीरो होता है, आपका खर्चा बचता है। दूसरी बात क्या, ऑफलाइन कोर्स काफी एक्सपेंसिव होता है, ये आपको एक एक जैसे कि सात आठ हजार रुपए, पांच हजार रुपए का आपको मिनिमम आपको ऑफलाइन में कोर्स मिलता है जब क्लासेस आप ज्वाइन करते हैं, तो वहां पर बाकी चीजें भी आपको अफोर्ड करनी पड़ती हैं। तो एक एक्सपेंसिव है, ट्रैवलिंग कॉस्ट है, प्लस में रिवीजन के लिए कुछ बैकअप नहीं है आपके पास में। बट ऑनलाइन में ये बहुत ज्यादा आपका जो है सस्ता हो जाता है, ten times one by ten times हो जाता है प्राइस, कॉस्ट इफेक्टिव काफी आपके लिए हो गया। दूसरी बात है कि आपके पास में वीडियो पड़ी हुई है, आप जब मर्जी चाहें तो आप रिवाइज कर सकते हैं, देख सकते हैं, रिपीट कर सकते हैं आप। लेकिन फिर भी ऑफलाइन ज्यादा प्रेफर क्यों करते हैं या आप भी क्यों करते हैं? बोलते हैं ऑफलाइन में ना चीजें फिर अच्छे से मैनेज होती हैं। बच्चे ऑनलाइन है ना एक जगह पर पीछे छूट जाता है। क्या ऑनलाइन में बच्चा ही सोचता है कि रिकॉर्डेड क्लासेस तो आ ही जाएंगी, तो अभी नहीं तो शाम को पढ़ लेंगे, शाम को नहीं रात को पढ़ लेंगे, कल का कल पढ़ लेंगे, देखते हैं तीन चार चीजें निकल गई आगे तो अब अगले नई से शुरू करेंगे, तो वीडियो इकट्ठी हो जाती है। और जब वो वीडियो इकट्ठी हो जाती है ना तो एग्जाम टाइम में वो प्रेशर डेवलप हो जाता है। जबकि ऑफलाइन वाले बच्चे को मालूम है पैसे दे रखे हैं, जाने जाने हैं हर दिन, फिर वापस से कुछ रिपीटेशन रिवीजन तो मिलना नहीं है, तो उस चक्कर में उसका कोर्स कवर हो जाता है। तो अगर आपने अपना एटीट्यूड ठीक कर लिया ना तो यही ऑनलाइन आपके लिए ऑफलाइन से बेटर बन जाता है। एटीट्यूड क्या भाई, क्लास आप बाद में भी देखोगे, क्लास आप लाइव में भी देखोगे। अब ऐसा क्या है लाइव में समस्या जिससे कि आप बाद में ही देखना प्रेफर कर रहे हो। हाँ, अगर आप जॉब करते हैं तो एक बात समझ में आती है, बट आप घर में ही हैं और आप सोच रहे हो शाम को मैं देख लूंगा। क्यों भाई, जो चीज अभी क्यों नहीं देख पा रहे तो शाम को आप कैसे देख लोगे? वो पेंडिंग कर रहे हो, आप अपने आप से झूठ कह रहे हो। थ्री इडियट में कहता है ना, कुछ भी हो रहा हो बोलो all is well, all is well, आप वही काम कर रहे हो। लाइव क्लासेस है, लाइव क्लासेस साथ में आप जुड़िए, क्योंकि सिर्फ लाइव क्लासेस में जुड़ करके आपको मैं ये नहीं कह रहा कुछ मैं एक्स्ट्रा बता दूंगा और रिकॉर्डिंग में कुछ कम मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। आपकी चीजें साथ के साथ कवर होती चली जाएंगी, नहीं तो वीडियो इकट्ठे होने बंद हो जाएंगे। क्लियर है ना? तो डिसिप्लिन वाला मुझे लाइव जुड़ना है हर हालत में, ताकि उस काम को मैं उसी टाइम खत्म कर लूं।